हेलो फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल सरबजीत इंब्राइडरी डिजाइन पर स्वागत है आज मैं इस फ्लावर में पिछ स्टोन स्टिच बना रहे हूं फ्लावर को पुरा बना हुआ देखने के लिए वीडियो को एंट तक देखें इसके लिए मैं यूज कर रहे हूं यह वा भाला इसमें यह वाली नीडल जो बड़ी वाली मैं यूज़ यूज करती हूं यह नीडल है। अगर आप downstream मेरे चैनल को पहली पर देख नहीं ही है तो subscribe करना ना खुले and subscribe करने के बाद बेल अईकन दिखाये देगा उसको तो प्रेस करने से आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा तो चलिए यह फ्लार हम स्टार्ट करते हैं मैं इस तरह से यह डिजाइन बना रहे हूँ इसमें ज्यादा डिफ्रेंस इन लाइन्स में नहीं रखें फिर इसको सबसे उपर जो फ्लार का टॉप है वहां पे ले जाएंगे इसके जगह आप पैंसल से निशान भी लगा सकते हैं सेम एक ही जगह से हम इसको दो या तीन बार अगर ज्यादा इसको हाइलाइट करना उबरा हुआ तो आप इसको थ्री टाइमस भी कर सकते हो सेम पॉइंट से और उपर वाला पॉइंट और यह भागे के नीचे वाला पॉइंट दोनों पे सेम पॉइंट पे हम इस तरह से बनाएंगे और थोड़ा डिफ्रेंस रखके अब हम इन दोनों स्टिच के सेंटर में से एक स्टिच लेंगे इसको नीचे वाले थेट तक लेके जाएंगे फिर उसके साइड में इस तरफ से दो स्टिच में थोड़ा डिफ्रेंस रखना जुरूरी है इसलिए यह अलग लग जो है वह शेप इनकी दिखाई देगी धागे को बहुत ज्यादा टाइप नहीं करेंगे अब इसके सेंटर में से फिर नीचे की तरफ लेके जाएंगे उपर वाला सेंटर वाला जो स्टिच है वह हम थोड़ा छोटा लेंगे जो यह बड़ा बला स्टिच लिया है उससे बिलकुल हाफ इस तरह से इसमें भी जो हमने पहले बनाया है इसका जो सेंटर में हाफ स्टिच लेंगे जैसे यह लंबा लिया हुआ है उतना लंबा नहीं लेंगे जितना हमने यह स्टिच लिया है उससे हाफ होगा इस तरह से साइड में भी हम जो स्टिच लेंगे वो हार्फ स्टिच लेंगे इस हाफ स्टिच लेंगे और इससे आगे वाला जो स्टिच लेंगे वो इसके साइड में से लंबा स्टिच लेंगे इसके यह यहां आएगा इसी तरह से हम तीनों लीव्स का उपर वाला पार्ट वाइट कलर से फिल कर लेंगे अब हम इसका जो फ्लार का यह बाला पार्ट है नीचे बाला उसको हम पिंक कलर से लाइट पिंक कलर जो है उससे शेड देंगे उसको भी ऐसे ही स्टार्ट करेंगे जब हम लास्ट लाइन लगाएंगे उसमें जो भी छोटे-छोटा स्पेस बचा होगा उसमें हम इसको हाफ स्टिच से इसको भरेंगे जैसे ये थोड़ी थोड़ी जगह है पूरा जो लंबा स्टिच है वो नहीं लेंगे उसको हाफ स्टिच बनाकर इसको खतम करतेंगे उपर से भी जो थोड़ी स्पेस बचती है उसको भी हम हाफ स्टिच लेके बंद करेंगे इस लिए निची आगे जो लेव्स की स्पेस है इसलिए हम वहां पर इसको नहीं लेके आएंगे इस तरह से ये वाली और ये वाली लीव में भी यह एस तरह से शेड दे लेंगे झाल झाल फ्रेंच नॉट के लिए डबल धागा है इसलिए शिक्स जो स्टेंड है उसको डबल करा हुआ है इसलिए इस तरह से रैप करेंगे निडल पर वो सिर्फ दो बार ही करेंगे इसलिए पर अगया स्टी यह अश्वल ड्रीज राल झाल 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 इस तरह से यह हमारा जो पिच्ट्राउन स्टिच है उससे हमने यह फ्लाव बनाया है उमिद है आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी ऐसे उनए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसे करें अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक जुरू करें थेंक यू झाल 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 झाल